दोस्तों हमें ड्रीम 11 पे टीम लगाते समय एक बात को ध्यान में रखना बहुत जरूरी होता है जिससे आप अपनी ड्रीम 11 के टीम को फर्ष्ट रैंक पे ला सकते हैं देखिए ये बात क्या है कि फ्रेंड्स जब हम कोई भी टीम को लगाते हैं तो उसके दोनों पल्यर्स को हमें कॉन्फरम जनकारी होना चाहिए और सबसे ध्यान देने वाली बात यह है कि हम जब टीम लगा रहे हैं किसी मैच में टीम लगा रहे हैं तो उसमें जो है जिस मैच में टीम लगा रहा है और उस टीम में जो जीतने वाला टीम होता है उनके पलेयर को हमें ज्यादा सेलेट करना होता है इसलिए मैं कर रहा हूं कि जो भी मैच लगा रहा है तो उसका जो है जो जीतने वाला पलेयर है उसको जनकारी लेना जरूरी है कि कौन से पलेयर जीत रहे हैं कौन से टीम जीत रहे हैं और कौन से टीम का हारने का चांस है यहां तक कि हारने वाला पलेयर में से हारने वाला टीम में से तो हम ज्यादा पलेयर को नहीं सेलेक्ट करेंगे क्योंकि हमें आगे ही confirm हो चुकी है कि यह player जो है यह team जो है आगे चल करके इस match को हार जाएगी तो हम उसमें से अपने player को drop कर लेंगे और जो जितने वाला team है उनमें से हम अपने player को pick करेंगे अच्छे अच्छे player को pick करेंगे तो यह सारी जनकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं कि किस तरह से आप पता करेंगे कि किसी भी match का जो start हो रहा है तो start होने से दो घंटे पहले उसमें कौन से team जीतने वाला है और कौन से team जो है हारने वाला है सो बने रहे वीडियो में अंतक और चैनल पर नए है तो चैनल को subscribe करके bell icon को paste कर ले तक कि इस तरह के helpful वीडियो आपको हमेशा मिलती रहे तो चलिए शुरू करते हैं देखिए इसके लिए आपको अपने phone में एक application को install करना होगा जिसका नाम है click daddy इसका लिंक आपको वीडियो का description में मिल जाएगा आप वहाँ से install कर सकते हैं देखिए यहां पर हम इसको open करेंगे open करने के बाद यहां पर देख सकते हैं इसका user interface कुछ इस तरह से आपको सुख हो जाएगा तो मान लिजिए यहां पर एस्ट्रेलिया और इंग्लंड के बीच में एक मुकाबला होने वाला है जो आज का मैच है यह एक बज़ करके 40 मिन M.to पिएम में यह मुकाबला सुरू होने वाला है तो हम इसमें जानेंगे इसमें देखेंगे कि कौन से जो इसमें टीम है एस्ट्रेलिया का टीम जो है ओ विन करेगा यह इंग्लेंड का टीम जो यह विन करेगा तो इसकी जनकारी लेने के लिए आपको simply यहां पर पोल्स क है उस मैज को ड्हुंडना जैसे कि यहां पे देखिए ऐस्ट्रेलिया और इंगलेंड के बीच जो मैच है मैच यहांपे सोह हो रहा है तो हमें इन मेज पता करना है कि कौंशे टीम जू है जीतने वाला है और कौंशे सब्मेट एक टीम करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह से पेज सो हो जाता है तो देखिए आपके सामने कुछ इस तरह से पेज सो हो जाता है तो यह एलो कलर जो है यह एस्ट्रेलिया का है और यह कलर जो है थोड़ा ग्रीन टाइब का कलर है तो यह है इंग्लेंड का यहां पर बिंदू देख सकते हैं एलो कलर का बिंदू अस्ट्रेलिया के पीछे लगा हुआ है और यहां पे इंगलेंड का पीछो जो है यह गिरीन कलर का बिंदू लगा हुआ है तो आप यहां पे कनफरम हो चुके हैं कि यह एलो कलर का जो है यह अस्ट्रेलिया का है तो यहाँ पर आपको ध्यान देने वाली बात है कि इसमें कौन से टीम वीन करने वाला है तो यहाँ पर देख सकते हैं कि अश्टरेलिया का 46.7% चितने का चांस है और यहाँ पर इंग्लेंड का 27% यहाँ पर चांस बता रहा है यानि कि यहां पे ज्ञादा मैं दिखाई दरा है आधिक यहां पे 46.70 परसेंट अस्टेलिया का तो यहां पे इनके जड़े जुदने का चांस है यानि अस्टेलिया का जो चांस है यह मेच को जीतने का चांस ज़्यादा है इनके उपर ये अस्ट्रिलिया का टीम जो है इस मेच को जीत सकते हैं तो यहाँ पे हम confirm हो चुके हैं कौं से टीम जीतने वाला है और कौं से टीम हारने वाला है दोस्तो एक बात आपको बता दो कि जब आप मैच को कभर करे हैं मैच में टीम लगा रहा हैं तो उससे दो घंटे या यह घंटे पहले आप यहाँ पर आ करके देखेंगे तो यह अप्लिकेशन आपको कनफरम जनकारी देगी इसके पहले अगर आप लगाते हैं टीम और यहाँ से देखेंगे टीम लगाते हैं तो यहाँ पर आपको बिलकुल भी कनफरम जनकारी नहीं मिलेगी आपको काफी पसंद आए अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों को साथ सेर करें मन में कोई डाउट हो तो हमें निचे कमेंट में पूछ सकते हैं